प्रेगनेंसी में पेट में दर्द किन कारणों से होता है और इसे ठीक करने का क्या-क्या घरेलू उपाय है, और जब ये दर्द होता है तो किस सिचुएशन में आपको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, नहीं तो आपको ये खतरा कर सकता है। हेलो फैमिली, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का वीडियो इस टॉपिक पे है। आज का वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा देखिए, बिना स्किप किए हुए किए हुए देखिए, ताकि अगर आप वीडियो पे आए हैं, चैनल पे आए हैं तो कुछ नॉलेज लेके जाइए, कुछ इन्फॉर्मेशन लेके जाइए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आपको प्रेगनेंसी में पेट के निचले हिस्से में दर्द या फिर पेट में दर्द क्यों होते हैं, इस बात को आपको सम, को समझना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका रीज़न ये होता है कि सबसे पहले जब आप प्रेगनेंसी कंसीव कर लेते हो तो जो आपका इम्यूनिटी सिस्टम होता है थोड़ा सा वीक हो जाता है। जो कुछ भी आप खाते पीते हो उसको पचने में काफ़ी समस्या होती है और काफ़ी टाइम लगती है। इसकी वजह से आपको गैस, कॉन्स्टिपेशन होने लगता है, जिससे कि आपके पेट में टाइटनेस भी आ जाती है, पेट के निचले में जो है दर्द भी रहने लगता है। ये केवल आपको गैस कॉन्स्टिपेशन की वजह से होता है। और जब आप यूरिन पास करते हो या फिर स्टूल पास करते हो या फिर गैस पास करते हो तो ये ऑटोमेटिक ठीक भी हो जाता है, इसमें आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसका दूसरा रीज़न होता है कि पेट में जो आपको दर्द हो रहा है, कभी-कभी ये आपको, कभी-कभी आप झुक के काम कर लेते हो या फिर बैठ के काम करते हो या फिर अनहेल्दी तरीके से उठते बैठते सोते हो, उस वजह से भी आपको जो है पेट में दर्द होने लगता है। इसका तीसरा रीज़न ये होता है कि जब आपका बेबी बम्प बड़ा होता है तो उसमें आपके यूट्रस की साइज़ भी बड़ी होती है और शिशु भी उसमें ग्रो करता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि आपके पेट के निचले हिस्से में दर्द होने लगता है, उस पर दबाव बढ़ने लगता है, जिससे कि आपको पेट के निचले हिस्से में पेन होना स्वाभाविक बात होता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, एक और रीज़न होता है कि यूटीआई यानी कि यूरिन इन्फेक्शन। अगर आपको जो है प्रेगनेंसी में कभी भी यूटीआई हो जाए यानी कि यूरिन इन्फेक्शन हो जाए, इसका लक्षण भी होता है, आपको डिस्चार्ज भी बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज आने लगता है। इसके बाद डिस्चार्ज आपको ग्रीन हो जाएगा या फिर येलोइश हो जाएगा या फिर रेडनेस हो जाएगा, उसमें बदबू आने लगेगी। आप जब यूरिन करेंगी तो यूरिन काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा या फिर यूरिन में बदबू आने लगेगी। आपका वेजाइना के आसपास आपको जो है दर्द महसूस होने लगेगा, दाने हो जाएंगे, फुंसियाँ हो जाएंगी। तो अगर ऐसा हो जाएगा तो भी आपको यूटीआई हो जाएगा, तो भी आपको पेट के निचले हिस्से में दर्द होने लगता है। यहाँ पे एक बात आप समझिए, जब आपको यूटीआई हो जाती है तो आपको अपने पार्टनर से दूरी बना के रखना चाहिए, नहीं तो यूटीआई में यानी कि यूरिन इन्फेक्शन में अगर आप अपने पार्टनर के संपर्क में रहोगे तो और भी आपको समस्या होने लगेगी। तो आपको अपने पार्टनर से जो है, इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप एक ही पोजीशन में काफ़ी ज़्यादा देर तक बैठे रहोगे या फिर खड़े रहोगे तो भी आपको पेट में दर्द मरोड़े होने लगेगी।
थोड़ा सा दूरी बना के रहना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स
तो ये सारे तो रीज़न हो गए कि इन इन वजहों से आपके पेट में दर्द होने लगती है। अब जानते हैं कि कब आपको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। तो फ्रेंड्स कभी भी आपको एक से लेकर नाइन मंथ प्रेगनेंसी में ऐसा महसूस हो कि पेट में दर्द हो रहा है, इसके बाद दर्द के साथ आपको स्पोर्टिंग, ब्लीडिंग या फिर डिस्चार्ज आ रहे हैं या फिर आपको हैवी वाटर लीकेज हो रहा है, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, क्योंकि ये लेबर पेन की ओर इशारा करता है और ये आपकी डिलीवरी की ओर संकेत देता है कि नहीं, अब आपकी डिलीवरी होने लगेगी। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप अर्ली प्रेगनेंसी में हैं और आपके पेट में तेज़ मरोड़े दर्द हो रही हैं और उसके साथ स्पोर्टिंग हो रही है, तो ये आपको मिसकैरेज की ओर इशारा करता है, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको जब फॉल्स लेबर पेन आएंगे तो भी आपको पेट में दर्द होने लगेगा, तो इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये फॉल्स लेबर पेन होते हैं, ये कॉन्ट्रेक्शन होते हैं, आपके यूट्रस में कॉन्ट्रेक्शन उठते हैं, इसके बाद अब ऑटोमेटिक ये कॉन्ट्रेक्शन जो है ख़त्म हो जाते हैं। इसमें कोई आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि नहीं मेरे पेन में जो है पेट में दर्द हो रहा है तो मुझे डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। ये जो पेन होते हैं फॉल्स लेबर पेन होते हैं, ऐसे में आपको घबराना नहीं चाहिए। इस सिचुएशन में आपको एक काम करना है कि अगर आप जिस सिचुएशन में हैं, जिस सिचुएशन में हैं, जिस स्थिति स्थिति में हैं, उसको चेंज कर लीजिए। बैठे हैं उठ जाइए, सोए हैं लेटे हैं तो उठ के बैठ जाइए, तो ये ऑटोमेटिक ठीक हो जाता है। इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं कि इसका क्या उपाय है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपके पेट में गैस कॉन्स्टिपेशन बन रहे हैं, उस वजह से आपको पेट में दर्द हो रहे हैं, तो आपको फाइबर युक्त ज़्यादा चीज़ों का सेवन करना चाहिए। आप एक गिलास गुनगुना पानी ले लीजिए, उसमें काला नमक, जीरा या फिर अजवाइन की मात्रा डाल के उसको लेंगी तो जो भी आपको थोड़ा सा आपका जो कॉन्स्टिपेशन हो है या फिर गैस है वो पूरा ख़त्म हो जाएगा, निकल जाएगा, गैस पास हो जाएगा, तो ये ठीक हो जाता है। या फिर पेट फूला हुआ है, ये आम समस्या होती है। आपको नारियल पानी या फिर कच्चा नारियल या फिर आपको सूखा नारियल का गोला या फिर आपको भरपूर मात्रा में पानी का सेवन करना चाहिए। आपको फाइबर का सेवन काफ़ी करना चाहिए, फाइबर युक्त रिच फूड आपको लेना चाहिए। यानी कि जैसे फाइबर में हो गया सलादें हो गई, सलाद आपको ज़्यादा से ज़्यादा लेना चाहिए, जिससे कि आपकी इस समय तो थोड़ी सी हल्की सी इम्यूनिटी भी कम रहती है, आपको पचाने की जो क्षमता होती है पचने की वो कम रहती है।
ज़्यादा से ज़्यादा आपको लेना।
तो आप फाइबर युक्त रिच फूड लेंगे तो आपका जो अंदर का गैस कॉन्स्टिपेशन बनने की समस्या है वो थोड़ा कम रहेगा। इससे देखिए फ्रेंड्स होता क्या है कि कभी-कभी आपके जो गला है उसमें भी जलन होने लगती है, आपको एसिडिटी होने लगती है, तो आपको फाइबर ज़्यादा लेना है। आपको विटामिन सी युक्त चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करना है, है जैसे कि संतरा हो गया, मौसमी हो गया, नींबू हो गया, इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल करेंगी तो जो आपके गले में जलन की समस्या है वो थोड़ा सा आपको रिलीफ मिलेगा, इससे आपको थोड़ा सा कम होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको दिन भर में ये नहीं कि विंटर का सीज़न है तो थोड़ा काम पानी को कम कर दिया तो काम चल जाएगा, नहीं, आपको दिन भर में कम से कम 10 से 12 गिलास पानी पीने ही चाहिए, क्योंकि आपकी बॉडी जब तक जब हाइड्रेट रहेगी तब तक तब तक आपको कोई समस्या नहीं आएगी। वहीं पे जब आपकी बॉडी डिहाइड्रेट हो जाएगी तो आपको समस्याओं का सामना करना पड़ जाएगा, क्योंकि बॉडी डिहाइड्रेट हो जाएगी तो आपको गैस कॉन्स्टिपेशन आराम से होने लगेगा। इसके अलावा आपका मन चिड़चिड़ा हो जाएगा। तो आपको अपने बॉडी को डिहाइड्रेट नहीं होने देना है, बॉडी को हाइड्रेट करके रखना है, हाइड्रेशन आपको मेंटेन करना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको एक बात बताती हूँ कि आपको गुनगुना पानी पीना चाहिए, क्योंकि ये एक तो ठंडे का मौसम है, ऊपर से जब आप गुनगुना पानी पियेंगी तो जो आपकी मांसपेशियां हैं तो वो सिकुड़ने की वजह से फैलती रहेंगी और फैलने की वजह से आपको नॉर्मल डिलीवरी होने में भी आसानी रहेगी। और यहाँ पे जब मांसपेशियाँ सिकुड़ने लगती हैं तो आपका जो मांसपेशियाँ सिकुड़ने की वजह से गैस जो है नॉर्मल डिलीवरी है वो भी थोड़ा उसमें डिले हो जाता है। तो आपको गुनगुना पानी पीना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको हल्का फुल्का वॉक करना चाहिए, आपको एक ही पोजीशन में बैठे नहीं रहना चाहिए, अपना पोजीशन हर समय हर 10 मिनट 15 मिनट पे चेंज करते रहना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, डॉक्टर ने आपके प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं बताया है तो आपको अपने घर का छोटा मोटा काम करने चाहिए।
अगर आपको।
इससे क्या होता है कि आपकी इम्यूनिटी जो है वो भी बूस्ट होती है, आपको गैस कॉन्स्टिपेशन कम बनते हैं, क्योंकि घर के काम करने से भी ना आपकी जो अंदर की सिस्टम है वो जो है चलती रहती है। तो जब चलती रहती है तो आपके अंदर का खाना जो है पच पचता रहता है। तो आपको ये काम करना है। इसके अलावा आप सूप लिक्विड ही ज़्यादा से ज़्यादा लें, ठोस अनाज का थोड़ा कम यूज करें, लिक्विड का इस्तेमाल करें, सूप का इस्तेमाल करें, जूस का इस्तेमाल करें। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप अनार चुकंदर का भी इस्तेमाल करिए, क्योंकि जो है हीमोग्लोबिन की कमी ना हो। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपके दिमाग में मन में कोई भी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। I hope कि ये वीडियो आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगा होगा, तो चैनल को जरूर सपोर्ट करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching, bye bye, take care, धन्यवाद।